फ्रेंड्स, अभी हम बात करने वाले हैं Xiaomi Redmi Pad Pro Tablet 5G के बारे में, जिसकी कीमत करीब पच्चीस हज़ार रुपये होने वाली है। और ये Xiaomi की ओर से आने वाला 5G tablet है। जैसा कि आप लुक वाइज देख सकते हैं कि बहुत अच्छा टैबलेट दिखने वाला है। हम इसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, ये कई वेरिएंट में आने वाला है, जैसा कि छः जी बी रैम होगा, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल होगा, वाईफाई ओनली होगा, जिसमें वो मिलेगा आपको करीब बाईस हज़ार रुपये का। जो फाइव जी होगा आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी के साथ, उसकी कीमत करीब आपको पच्चीस हज़ार देखने को मिलेगी। और तीसरा वेरिएंट है जो फाइव जी होगा, आठ जी बी का रैम होगा और दो सौ छप्पन जी बी इंटरनल होगा, उसकी कीमत करीब आपको सत्ताईस हज़ार रुपये देखने को मिलेगी। डुअल सिम होगा और इसमें आपको three G four G five G देखने को मिल जाएगा। और प्रोसेसर की बात करें तो Snapdragon seven S gen two आपको ऑक्टा कोर प्रोसेसर के साथ आपको टू पॉइंट गीगा हर्ट्ज के साथ प्रोसेसर का आपको ये टैबलेट मिलेगा, जिसकी रैम होगी आठ जी बी का और एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल मेमोरी होगा। बैटरी की बात करें तो इसमें बैटरी आपको दस हज़ार एम एच की मिलेगी और जो कि तैंतीस वाट का फास्ट का चार्जिंग का सपोर्ट करेगी। इसमें आपको डिस्प्ले मिल जाएगा बारह इंच का और जिसका रिफ्रेश रेट होगा वन ट्वेंटी हर्ट्ज का और आपको आठ मेगापिक्सल और आठ मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा। इसमें हाइब्रिड कार्ड स्लॉट देखने को मिलेगा, जिससे आप डेढ़ टी बी तक का स्टोरेज बढ़ा सकते हैं। डिटेल से हम इसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे। जो टैबलेट रन करेगा एंड्रॉयड फोर्टीन पे और इसकी थिकनेस जो होने वाली है seven point five two M M की होने वाली है और फ़ोन का वेट होने वाला है पाँच सौ अड़सठ ग्राम का और आपको इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलेगा और एलसीडी स्क्रीन होगा और इसका जो आपको ब्राइटनेस देखने को मिलेगा छः सौ निट्स ब्राइटनेस देखने को मिलेगा, डॉल जो कि डॉल्बी विजन होगा। गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोडक्शन मिल जाएगा इसमें और टच सैम्पलिंग रेट वन एट्टी का मिलेगा और रिफ्रेश रेट वन ट्वेंटी का मिलेगा। कैमरे की बात करें तो इसमें कैमरा आपको आठ मेगापिक्सल का मिलेगा देखने को, जिससे आप full H D video record कर सकेंगे और फ्रंट में भी आठ मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा। चिपसेट की बात करें तो इसमें Qualcomm Snapdragon seven S gen two का चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि होगा टू पॉइंट फोर गीगा हर्ट्ज पे और आठ जी बी का रैम होगा, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल होगा। इसमें आपको मेमोरी कार्ड देखने को मिलेगा, जिसमें आप डेढ़ टी बी का लगा सकते हैं और फोर जी फाइव जी का इसमें सपोर्ट मिल जाएगा और फाइव पॉइंट टी का टू का आपको इसमें ब्लूटूथ देखने को मिलेगा। बैटरी मिलेगी एक हज़ार एम एच की, जिसमें आपको चार्जिंग मिलेगा थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जिंग।